जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग शुरू कर रहे हैं कारण बताओ सीरीज। कारण बताओ सीरीज के अंदर हम लोग उन सवालों के जवाब और कारण को जानेंगे जो परीक्षा में आमतौर पर पूछे जाते हैं। तो आइए जानते हैं आज का पहला सवाल क्या होगा। बच्चों आज का सवाल है, कमरे के ताप पर NH3 द्रव है परंतु PH3 gas क्यों? बताइए। NH3 में केंद्रीय परमाणु N PH3 के केंद्रीय परमाणु P से अधिक ऋण विद्युतीय होता है, जिस कारण अमोनिया में H बंध बनता है लेकिन PH3 में नहीं। बच्चों ध्यान रखिएगा, हाइड्रोजन बंध बनाने के लिए हाइड्रोजन का ऋण विद्युतीय तत्व के साथ में जुड़ा होना जरूरी है। अब यहाँ पे आप देखिए, ये तीन एग्जाम्पल आपके सामने है, एक NH3 का है, एक HF का है, एक H2O का है। आप ये बताइए कि यहाँ पर हाइड्रोजन आपको किसके साथ में जुड़ा हुआ या बंध बनाया हुआ दिख रहा है? यहाँ पे F के साथ में, यहाँ पे H जुड़ा है O के साथ में, यहाँ पे H जुड़ा है N के साथ में। तो कुल मिला के अगर देखा जाए F, O और N, अगर आपका हाइड्रोजन जो है वो F fluorine के साथ में, ऑक्सीजन के O के साथ में या फिर नाइट्रोजन के N के साथ में बंध बनाया हुआ है, तो वो अणु हाइड्रोजन बंध प्रदर्शित करेगा, हाइड्रोजन बंध बनाएगा। अगर आपको ये पता है तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप ये जान लीजिए। और ये तीनों तत्व जो होते हैं ये पूरी आवर्त सारणी में सबसे ज्यादा अधिक ऋण विद्युतीय होते हैं। तो अगर संक्षेप में पूछे तो आप ध्यान रखना कि भैया हाइड्रोजन का F O N इनमें से किसी एक के साथ भी ऋण विद्युतीय तत्व के साथ बंध बनाना आवश्यक है, क्योंकि ये तीनों अधिक ऋण विद्युतीय तत्व होते हैं। अमोनिया की बात करें तो अमोनिया का नाइट्रोजन जो है केंद्रीय परमाणु, फास्फीन का जो फास्फोरस है पी केंद्रीय परमाणु, इन दोनों की बात कर लेते हैं। भाई हाइड्रोजन तो दोनों में समान ही है। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो नाइट्रोजन होता है अमोनिया का वो फास्फोरस से अधिक ऋण विद्युतीय होता है, और जब अधिक ऋण विद्युतीय होगा तो केवल NH3 अणु ही हाइड्रोजन बंध बना पाएंगे। PH3 के जो अणु होंगे ये हाइड्रोजन बंध नहीं बनाएंगे। क्यों नहीं बनाएंगे? क्योंकि भैया फास्फोरस जो है वो नाइट्रोजन की तुलना में बहुत कम ऋण विद्युतीय होता है और हाइड्रोजन का ऋण विद्युतीय तत्व के साथ में जुड़े होना सबसे जरूरी है।
अगर ये एफ ओ एन के साथ किसी एक के साथ है तो हाइड्रोजन बंध बनाएगा, अगर किसी और के साथ में एच जुड़ा है तो वो नहीं बनाएगा। फास्फीन में हाइड्रोजन बंध अनुपस्थित होता है, अमोनिया में हाइड्रोजन बंध उपस्थित होता है। ये तो आपको स्पष्ट हो ही गया होगा। अब यहीं से सारे कारण शुरू हो जाते हैं। कैसे, आइए जानते हैं। एच बंध के कारण NH3 के सारे अणु अपेक्षाकृत मजबूती से आपस में बंधे रहते हैं और संगुणित हो जाते हैं, जबकि PH3 में एच बंध अनुपस्थित रहता है, जिस कारण PH3 अणु संगुणित नहीं हो पाते हैं। अब इसको आप डायग्राम की सहायता से समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे अमोनिया, अमोनिया, NH3, NH3 के बहुत सारे अणु दिखाए हुए हैं, यहाँ पे फास्फीन दिखाया हुआ है। आपको समझने वाली बात यह है कि देखिए ये वाला जो एक NH3 अणु है, ये दूसरे NH3 अणु के साथ में क्या कर रहा है, ये डॉट डॉट लाइन से जुड़ा हुआ है। बच्चों यही है हमारा दुर्बल हाइड्रोजन बंध। ये जो आप देख रहे हैं ये हाइड्रोजन बंध है। क्या ये आपको स्पष्ट है? तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि अमोनिया में हाइड्रोजन बंध होने के कारण अनेक अमोनिया, जितने भी अमोनिया वहां पे अणु होंगे उस पात्र के अंदर, वो सारे पास पास आने शुरू हो जाएंगे। अब मान लीजिए ये हमारे अमोनिया अणु हैं, मान लीजिए, मानने में क्या जा रहा है, अब इनके बीच में लगने लगा है हाइड्रोजन बंध, तो हाइड्रोजन बंध होने के कारण ये सारे अणु पास पास आने लगेंगे और जब ये पास पास आ जाते हैं इसको बोलते हैं संगुणन। देखिए सारे अणु जो हैं वो पास पास आएंगे क्योंकि हाइड्रोजन बंध जो है इन अणुओं को पास पास खींच रहा है, पास पास बांध रहा है। इसको संगुणन होने के कारण इनके बीच में दूरी कम होने लगेगी और आप जानते हैं कि जब अणुओं के बीच में दूरी कम होने लगती है तो उनके बीच में आकर्षण बल ज्यादा होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आप जानते हैं जब दूरी कम होगी आकर्षण बल बढ़ेगा और वो पदार्थ द्रव अवस्था में बदल जाएगा। लेकिन अगर फास्फीन की बात करें, इसमें सारे अणु जो होते हैं वो विलगित होते हैं, अलग-अलग रहते हैं, क्योंकि उनके बीच में कोई आकर्षण बल काम नहीं करता है। तो यहां पे जो आप देख रहे हैं फास्फीन या PH3 का अणु वो विलगित है जी, विलगित है। इसका मतलब क्या हुआ? विलगित है कि वो अलग अलग रहेंगे, पास पास नहीं आएंगे, और जब तक वो पास पास नहीं आएंगे तब तक वो द्रव अवस्था में बदल नहीं सकते हैं, और पास पास लाने के लिए उनके बीच में नहीं लग रहा है हाइड्रोजन बंध। तो क्लियर हुआ, अमोनिया अणुओं के बीच में हाइड्रोजन बंध उपस्थित होने के कारण सारे अमोनिया अणु पास पास आ जाते हैं, उनका संगुणन होने लगता है, वो आपस में जुड़ने लगते हैं, आकर्षण बल बढ़ता है, बीच की दूरी कम होती है, दूरी कम होने के कारण गैस अवस्था बदल जाती है द्रव अवस्था में, लेकिन फास्फीन में ऐसा नहीं हो पाता है क्योंकि वहां हाइड्रोजन बंध नहीं होता है। वहां पे हाइड्रोजन बंध इसलिए नहीं होता है क्योंकि केंद्रीय परमाणु फास्फोरस जो P होता है वो N की तुलना में कम ऋण विद्युतीय होता है। स्पष्ट है आपको? अतः हाइड्रोजन बंध के कारण कमरे के ताप पर NH3 द्रव अवस्था में जबकि PH3 gas अवस्था में रहता है। ये आपको स्पष्ट जरूर हो गया होगा, कारण रहेगा हाइड्रोजन बंध। अब यहाँ पे जाते जाते एक चीज और सुन लीजिए, ये सवाल दो तरीके से आता है। फिर से बोलता हूं, ये सवाल दो तरीके से आता है। एक तो ये कि कम बताइए कमरे के तापमान पर NH3 द्रव होता है और PH3 gas होता है, ये क्यों होता है ये तो आप जान चुके हैं। अब इसी का दूसरा सवाल सुन लीजिए, और वो दूसरा सवाल ये है कि क्या कारण है कि PH3 का क्वथनांक NH3 से कम होता है। जी हाँ, ये दूसरा सवाल है। ये दोनों सवाल भेस बदल के आते हैं, लगातार आते हैं। तो दूसरा सवाल का भी उत्तर यही होगा कि अमोनिया में क्या होता है जी, हाइड्रोजन बंध होता है, PH3 में हाइड्रोजन बंध अनुपस्थित होता है, जिस कारण अमोनिया के अणुओं के बीच में आकर्षण बल अधिक लगता है, उनका संगुणन हो जाता है, वो पास पास आ जाते हैं, इसीलिए अमोनिया का क्वथनांक फास्फीन की तुलना में अधिक होता है। क्या ये आपको स्पष्ट है? ये था हमारा आज का कारण बताओ सीरीज का पहला सवाल है।